नमस्कार friends, welcome to our YouTube channel Insights by P K Varshney. Today we will discuss about the capital gain, क्योंकि Government जो है कैपिटल गेन के बारे में रिसेंटली कुछ एक चेंजेज करने जा रही है। तो आगे बढ़ने से सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले हम जानते हैं कि कैपिटल गेन होता क्या है। तो what is the capital gain? Capital gain वह टैक्स होता है जो किसी कैपिटल असेट्स की सेल से होने वाली अर्निंग पर वसूला जाता है। रियल एस्टेट पर की जो सेल होती है उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर 20% की दर से टैक्स लगता है और साथ में 3% जो होता है सेस भी लगता है। The short term capital gain tax rate for equities and related asset is one fifteen percent. और यह टैक्स एक तरीके से बचाया भी जा सकता है as per I T I T R section fifty four. आपने जो अर्निंग की है उस अमाउंट को किसी दूसरे मकान में भी लगा करके टैक्स की बचत कर सकते हैं। लेकिन यह रिलैक्सेशन जो है मकान बेचने के तीन साल के भीतर ही दूसरा रेडी टू मूव हाउस खरीदने पर ही मान्य होती है। तो government capital gain tax rule में चेंज करने पर कंसीडर कर रही है। बजट से पहले ही सरकार जो है इस रूल्स में चेंज करना चाहती है, जिससे टैक्स पेयर को एक बहुत बड़ी राहत मिले। होल्डिंग पीरियड और रेट्स को लेकर के capital gain tax के बारे में कंफ्यूजन बना रहता है, जिसको दूर करने के लिए सरकार जो है इस पर विचार कर रही है। Government भी रियलाइज़ करती है कि इस टैक्स में जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, जो उसे जो कॉम्प्लिकेटेड है ये टैक्स जो है उसे बदला जाना चाहिए। तो कॉम्प्लिकेशन कहाँ आती है? कॉम्प्लिकेशन जो आती है, कोई भी प्रॉपर्टी को कितने दिन बाद होल्ड करने के बाद बेचा जा रहा है इस और किस हिसाब से capital gain tax लगता है, तो इसके रेट्स भी डिफरेंट हैं। इसकी वजह से income tax में बहुत बड़ी कंफ्यूजन की स्थिति रहती है। तो होल्डिंग पीरियड क्या होता है? होल्डिंग पीरियड जो है शेयर्स के लिए बारह महीने होता है, रियल एस्टेट के लिए जो है चौबीस महीने है और डेट के लिए छत्तीस महीने है। और इस पीरियड के बाद प्रॉपर्टी बेचने पर जो है capital gain tax लगता है। यहाँ पर यह कंफ्यूजन होता है कि किस अवधि के लिए कितना टैक्स देना होगा और फिर प्रॉपर्टी कितने दिनों तक होल्ड की जा रही है, और इसके बाद जो अर्निंग होगी जो उसकी बेसिस पर, यानी कमाई के बेसिस पर जो है capital gain tax लगता है। इसलिए सरकार इन capital gain tax में जो कुछ चेंजेज करने पर विचार कर रही है, जो कि बजट से पूर्व जो है पूरा हो जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.